Hello friends, welcome to Conchology. आज का हमारा सब्जेक्ट है शालीग्राम, कि शालीग्राम ओरिजिनल कैसे होते हैं, इंडिया में कहाँ पे मिलते हैं और अगर वो परचेस करना तो आप कहाँ से ख़रीद सकते हो। तो थोड़ी शालीग्राम के बारे में थोड़ी पहले स्टोरी उसकी जो है उसके बारे में जानते हैं। इंडिया में शालीग्राम नेपाल में पाया जाता है, जो हिमालय का जो एरिया है उसके अंदर ही आपको वो मिलेंगे और दूसरे इंडिया में कहीं पे भी वो नेचुरली अवेलेबल नहीं है। वो सब शॉप में आपको परचेस करने के लिए मिल जाएगी, मगर वो नेचुरली अवेलेबल सिर्फ नेपाल की एक गंदगी नदी जो नाम है उसका, उसके अंदर ही आपको मिलते हैं। शालीग्राम होता क्या चीज़ है, तो हम आज आपको दिखाएंगे शालीग्राम कि ये जो शालीग्राम एक काला पत्थर जैसा रहता है जो इंडिया में मिलता है उसकी बात कर रहा हूँ। ऐसे उसका कवर, ये अगर पूरा शालीग्राम है तो आप खोलोगे उसको तो इसके अंदर से ये ऐसी कार्विंग जैसी एक चीज़ आपको दिखेगी, जो डिस्प्ले पर आपको उसका सही इमेज आपको क्लियरली दिख रहा है। वो जो है चीज़, ये ऐसे टाइप का अगर पत्थर मिलता है तो उसको शालीग्राम, स्पेशली शालीग्राम बोलते हैं। उसका अलग अलग नाम है, सुदर्शन शालीग्राम कहते हैं, लक्ष्मी शालीग्राम कहते हैं, विष्णु शालीग्राम कहते हैं। जैसे शेप आपको उसके अंदर दिखता है उसके हिसाब से उसका तब नाम दिया गया है। मैं अभी आज यहाँ पे धार्मिक हेतु के हिसाब से कुछ नहीं आपको टॉपिक डिस्कस कर रहा हूँ, शालीग्राम के बारे में डिस्कस। शालीग्राम चीज़ क्या है, तो ये जो शालीग्राम है वो शालीग्राम ओरिजिनली बात करें तो ये एक जीव होता है, होता है नहीं था। डायनासोर के टाइम की बात करें तो जैसे डायनासोर एक पूरा युग था डायनासोर का, वो टाइम पे डायनासोर पूरे अभी नामशेष हो गए। अभी आज भी मगर जहाँ पे भी खुदाई की जाती है तो वहाँ पे डायनासोर के अवशेष आपको मिलते हैं, उसमें हड्डियाँ रहती है उसकी, या पूरा स्केलेटन उसका आप कहीं से भी मिल गया, ऐसा काफ़ी बार सुनने में आया होगा, उसके अंडे रहते। वैसे ही उस टाइम पे जो समुंदर की चीज़ थी, समुंदर के अंदर के जो शंख थे, तो वो पूरा समुंदर नामशेष हो गया था उस टाइम का जीव, वो अभी जो मिलते हैं उसमें से ये एक है जो समुंदर का अंदर रहने वाला शंख है। जो अभी आप अगर आज की डेट की बात करो, नॉटिलस, नॉटिलस सेल जो अभी समुंदर में पाया जाता है वो कैटेगरी का ये सेल है। तो नॉटिलस में अभी तो मेरे पास नहीं है, मगर ये आप देखिए ये नॉटिलस सेल है, ये बॉटल में है पूरा रखा हुआ मैंने अभी। तो ये जो शंख है और ये देखिए आप, ये पूरा आपको मैचिंग लगेगा अभी, ये नॉटिलस का ही प्रजाति है शालीग्राम। ओके, तो इसका जो साइंटिफिक नेम्स डिटेल है वो आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो। अभी शालीग्राम ब्लैक कलर का ही क्यों होता है वो बात करते हैं। तो ये शालीग्राम का जो अवशेष था, जो शंख उस टाइम पे मर गया था या जो नामशेष हो गए थे, वो जिस मिट्टी में उस टाइम पे प्रोटेक्ट हुआ था, अगर वो मिट्टी पूरी आप देखो हिमालय का जो एरिया है वो ब्लैक स्टोन टाइप का एरिया है, वहाँ पर जो पत्थर मिलते हैं वो भी ब्लैकिश रहते हैं। तो वहाँ पे जो प्रिजर्वेशन हुआ था वो उस टाइम पे वो ब्लैक की, अभी भी आपको शालीग्राम इंडिया में जो मिलते हैं वो ब्लैक मिलते हैं, बराबर। अभी करोड़ों साल पहले के है जीवाश्म से, तो ये अभी आप उसको शालीग्राम बोलते हो। अगर वर्ल्ड की बात करें तो वर्ल्ड में काफ़ी जगह पे ये शालीग्राम मिलते हैं। मेडागास्कर एक मैं आपको एग्जांपल के रूप से दूंगा। मेडागास्कर एक ऐसी जगह है जहाँ डायनासोर के मैक्सिमम स्केलेटन वहाँ से मिलते हैं। तो वहाँ पर जो शालीग्राम पाए जाते हैं उसकी हाइट मैक्सिमम हाइट साढ़े तीन फीट चार फीट तक भी पाई गई है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि उस टाइम पे कितने बड़े बड़े शंख हुआ करते होंगे। अभी जो मिलते हैं वो पत्थर के अंदर कटिंग में से मिलते हैं। तो अभी ये जो शालीग्राम है बराबर, ये आप देखिए मेडागास्कर का ही है, मेडागास्कर से मंगवाया गया है मेरा स्पेशल। अभी इसकी आप खाली साइज़ देखिए, इसका जो वेट है वो 4.4 केजी, साढ़े चार के जी के नज़दीक नज़दीक इसका पूरा वेट है। अभी ये इसका छोटा जो है इसका 100 ग्राम के आसपास का वेट है। ये दोनों अलग अलग स्पीसीज है। ये टेक्टर एमोनिट्स है, इसको टेक्टर एमोनिट्स बोलते हैं। तो ये टेक्टर एमोनिट्स हो गए। अभी इसका आप देखिए तो ये पूरा पीला कलर का है, क्योंकि वहाँ मेडागास्कर की जो मिट्टी है वो पीली पीली मिट्टी है। जो अपने यहाँ भी ऐसे पीली मिट्टी रहती है, पीली मिट्टी में अगर कुछ चीज़ दफन हुई है तो उसका जो प्रॉपर्टीज़ है वो पीली मिट्टी के हिसाब से उसको थोड़ा कन्वर्ट करेगा। तो ये भी आप देखिए तो पूरा पीला है। वैसे ही अगर बात करें तो ये देखिए आप, ये जो मेरे हाथ में है अभी डिस्प्ले पर उसकी इमेज आपको दिख रही है। तो ये जो चीज़ है तो ये भी नॉटिलस का कटिंग सेक्शन है, ये पूरा नॉटिलस नहीं है, ये नॉटिलस का पूरा बीच में से काटा हुआ सेक्शन है। तो ये इसके अंदर जो डिज़ाइन है ये नॉटिलस से, वो आरस का जो पत्थर रहता है, आरस का जो अपने यहाँ चमकदार पत्थर रहता है, वैसी डिज़ाइन है इसकी। तो ये क्यों ऐसा चमकदार है, तो ये जो प्रोटेक्शन हुआ था उसका उस टाइम पे प्रिजर्वेशन, तो वो आरस की जो कैटेगरी का स्टोन रहता है उसके अंदर ये उस टाइम पे प्रोटेक्ट हुआ है लंबे टाइम से, वो कैटेगरी में है, तो इसकी वजह से उसका पॉलिश लग रहा है आपको। तो ये सब अलग अलग प्रिजर्वेशन के हिसाब से वो जहाँ पे भी दबा हुआ था मिट्टी में, उसकी प्रॉपर्टीज़ के हिसाब से उसमें अलग कलर्स का वेरिएशन रहता है। अभी शालीग्राम की बात करें तो जो ब्लैक वाला इंडिया में पाया जाता है ये शालीग्राम, वो आपको डुप्लीकेशन होने की काफ़ी सारे चांसेस है। इंडिया में Duplicate shaligram मिलते हैं, क्योंकि इसको बनाना बहुत इजी है। अगर आप इसको सीधे से डिब्बे में डाल दो, उसके बाद के अंदर आप कोई भी ब्लैक कलर का सीमेंट में मिक्स कलर करके भी आप उसको सीमेंट से बना सकते हो, बराबर। तो उसकी आप अगर क्वालिटी चेक करना है तो ये आपको फिजिकली देख के ही आप उसको जस्टिफाई कर सकते हो कि ये कैसा रहेगा, शालीग्राम ओरिजिनल है कि नहीं है। वो आप उसको देखे बिना आप डायरेक्टली आप फ़ोटो से नहीं बोल सकते कि ओरिजिनल है कि नहीं है। उसको आप फिजिकली देखना पड़ेगा, उसको काटना भी पड़े या फिर एक्स्ट्रा करना पड़ेगा उसका कि कैसा है अंदर से, या ये सीमेंट का नहीं है ना, उसको थोड़ा बहुत खुरेच के तार से पत्थर से खुरेच के देख सकते हो आप। और दूसरे एक शालीग्राम पत्थर का यूज़ सुनार लोग करते हैं, सोनी लोग जो बोलते हैं वो सुनार जो सोनी सोने की चीज़ जो होती है उसका ओरिजिनलिटी कितना है, वो कितना अच्छा है, उसको चेक करने के लिए जो पत्थर पर घिसते हैं वो पत्थर की कैटेगरी शालीग्राम के ये कैटेगरी का पत्थर रहता है वो, तो वो भी ऐसे रब करके उसको बोल सकते हैं कि भाई ये ओरिजिनल शालीग्राम ओरिजिनल हो तो ही सोना ओरिजिनल है कि पता चलेगा। तो उसके हिसाब से भी आप उसको शालीग्राम भी चेक कर सकते हो सोने के ऊपर घिस के। तो ये मैंने आपको दो तीन टेक्निक्स इसके दिखा दिए। शंख सॉरी शालीग्राम अगर आपको ख़रीदना है तो आ, कोई भी आप धार्मिक प्लेस पर जाओ तो वहाँ पे मिल सकता है। अगर आप आ, काशी ऊपर जा रहे हो, काशी मथुरा साइड पे या नेपाल जा रहे हो तो वहाँ से ख़रीदना अच्छा रहेगा। उसका रेंज की बात करें तो अगर पूरा शालीग्राम है, पूरा दोनों पार्ट है या पूरा उसका डिज़ाइन दिखना है पूरा है तो आपको कॉस्टली पड़ेगा। फिर भी आपको मैक्सिमम पंद्रह सौ से लेके स्टार्ट करेंगे तो दो तीन हज़ार में मिल जाएगा उसका वेट के हिसाब से, साइज़ के हिसाब से। अगर उसके टुकड़े पड़े हैं, छोटे बड़े टुकड़े हैं तो आपको सस्ता मिलेगा, आठ सौ नौ सौ के अंदर भी मिल जाएगा। मगर लेना हो तो आप पूरा खरीदे तो अच्छा रहता है, क्योंकि जो नॉर्मल पूजा में यूज़ होते हैं वो पूरा शालीग्राम ही यूज़ होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो शालीग्राम के बारे में भी मैंने आपको जो डिटेल्स मेरे पास थी वो मैंने आपको शेयर कर दिए। अगर आपका आज का वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए and subscribe our channel. Futures के अलग वीडियो के लिए या कुछ अच्छे आपके टॉपिक के बारे में आप बोलना चाहते हो तो आप कमेंट में लिख सकती है। Okay, thank you friends.